फाइनली गाइस जितने भी स्टूडेंट AKTU के लिए इवेंट सेम का एग्जाम देने वाले हैं तो फाइनली सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। गाइस आज के वीडियो में हम सब कंप्लीटली जाने वाले हैं कि ऐसा कौन सा रीजन है जिसकी वजह से आपके टाइम टेबल को दोबारा से जारी किया जाएगा और आपके एग्ज़ाम को पोस्टपोन भी किया जाने वाला है। इसके साथ साथ गाइस अगर आपका result आ चुका है और आप सब अपने result से सेटिस्फाई नहीं हैं या फिर आपको बैक लगा है तो आज की वीडियो आपके लिए और भी इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो प्लीज़ गाइस आप वीडियो को स्किप करके मत देखना, सब कुछ आपको इस वीडियो में details and completely official notice के थ्रू बताया जाएगा। तो गाइस प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना, ओके। अब गाइस सबसे पहले आपके जानकारी के लिए बता दें कि हाल ही में थ्री जुलाई को एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया था AKTU की तरफ से, जहां पे आपके इवेंट सेमेस्टर एग्जाम के डेट को डिक्लेयर किया गया था। गाइस अगर हम ऑफिशियल नोटिस की माने तो आपको बताया गया था कि आपका जो इवेंट सेमेस्टर का एग्ज़ाम है प्रयोगात्मक प्रोजेक्ट परीक्षा का, इसका जो गाइस डेट होने वाला है अठारह जुलाई, सॉरी अठारह एवं बाईस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक होने वाला है। और गाइस जो आपका लिखित परीक्षा होगा इसका जो डेट होगा तेईस जुलाई से चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक। अब गाइस हमारे पास कई ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि सर जो ये एग्ज़ाम का डेट डिक्लेयर किया गया है क्या ये ऑफिशियल है, क्या ये फाइनल है? तो गाइस आपके जानकारी के लिए बता दें, ऑफिशियल नोटिस में आपको साफ-साफ यहाँ पे बताया गया था कि विश्वविद्यालय की सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के सम सेमेस्टर में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के रेगुलर तथा कैरी ओवर विषयों के द्वितीय चरण की परीक्षाओं का संभावित टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम के संबंध में गाइस यहाँ पे आपको साफ-साफ बताया जा रहा है कि टेंटेटिव संभावित, मतलब गाइस कि ये जो आपका परीक्षा कार्यक्रम जारी किया गया है ये एक टेंटेटिव है, मतलब कि संभावित है, ये फाइनल नहीं है। आपका जो टाइम टेबल है उसे दोबारा से जारी किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे साफ-साफ बताया गया है। और गाइस आपको टेंटेटिव का मतलब नहीं पता है तो एक बार से आप गूगल कर लेना, आपको पता चल जाएगा। टेंटेटिव का गाइस मतलब होता है कि कोई फिक्स नहीं है। मान लीजिए गाइस क्या होता है, कई बार आपका result आने वाला होता है तो आपका result कभी कोई बोलता है पंद्रह तारीख को आएगा, पंद्रह तारीख को आएगा, कोई बोलता है बीस तारीख को आएगा, कोई बोलता है पच्चीस तारीख को आएगा, लेकिन यहाँ पे डेट फिक्स नहीं होता है। तो ऐसे में ये एक टेंटेटिव डेट है, ये आपका फाइनल डेट नहीं है, डेट शीट नहीं है, तो इसे आप फाइनल मान के मत चलना, आपका दोबारा से जारी किया जाएगा। और यहाँ पे एक ने साफ साफ बताया भी है गाइस, यहाँ पे आपको दिखा दें, यहाँ पे बताया जा रहा है कि उपरोक्तानुसार उल्लेखित सेमेस्टर एवं पाठ्यक्रमों के प्रथम चरण की परीक्षाओं को संभावित टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम ब्रांच वाइज संलग्न कर प्रेषित है। तो गाइस यहाँ पे अतः आपसे अनुरोध है कि संलग्न संभावित टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम में किसी प्रकार की त्रुटि संशोधन की अवस्था में ईमेल आईडी पर ईमेल कर सकते हैं। दस जुलाई दो हज़ार चौबीस को शाम पाँच बजे तक प्रेषित करना सुनिश्चित करें तथा अध्ययनरत छात्र छात्राओं को भी अपने स्तर से सूचित करने का कष्ट करें। मतलब गाइस कि मान लीजिए कोई आपको प्रॉब्लम्स है डेट शीट में, तो आप सब दस जुलाई से पहले अपने त्रुटि को इस मेल पे मेल करके बता सकते हैं। तो ये आपको बताया जा रहा है। इसके बाद भी AKTU आपका दोबारा से टाइम टेबल जारी करेगा। और गाइस अगर आपके एग्जाम में कोई मिस्टेक्स होंगे, कोई एग्जाम गलत डे में होंगे तो इसे पोस्टपोन भी किया जाएगा या फिर आपके एग्जाम डेट को पोस्टपोन भी किया जा सकता है। ऐसा गाइस बी टू पी में हुआ था तो सेम ए के टी यू में, ए के टी यू टी यू में भी ऐसा हो सकता है। अब गाइस हम बात करते हैं, यहाँ पे देख पाएंगे ना हमारे पास कुछ और भी अपडेट है, यहाँ पे आप देख पाएंगे जिन भी छात्रों को बैक लगा है। तो गाइस यहाँ पे आपको स्क्रीन पे साफ साफ देखने को मिल रहा वेट यहाँ पे। अब गाइस कल की डेट में एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया था AKTU की तरफ से, जहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के सम सेमेस्टर के प्रथम चरण के संपन्न कराई परीक्षाओं में प्रतिभाग करने वाले छात्रों को लिखित उत्तर पुस्तिकाओं का डिजिटल मूल्यांकन कार्यों पर पूर्ण सहयोग योगदान करने शिक्षकों नामित करते हुए मूल्यांकन कार्यों में गतिशीलता लाए जाने के संबंध में। तो गाइस यहाँ पे अगर आपने भी एवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई किया है या फिर आप करने की सोच रहे हैं तो ये नोटिस आपके लिए जारी किया गया है। आप भाई इसे फोर्स करके इसको पढ़ लेना डिटेल से। अगर मैं आपको डिटेल से बताने जाऊंगा तो आपका भी काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट जाएगा, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर इसे केयरफुली पढ़ लेना और इसके बारे में रिसर्च कर लेना कि आखिर में अगर आपको बैक है तो आपको क्या करना चाहिए, एवोल्यूशन का फॉर्म आपने अप्लाई किया तो क्या करना चाहिए, तो इसे आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है। तो bye bye, take care guys. कोई क्वेश्चन से कमेंट कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले में। Bye bye, take care.